नमस्कार मैं हूँ आपके साथ प्रिया सिंग सोंबन्शी हाफिज सईद, दाउद इब्राहीम और मसूद अजहर जैसे भारत के नाजाने कितने दुश्मन हैं जो most wanted है भारत को ये पता है कि पाकिस्तान में हैं लेकिन चाह कर भी भारत कुछ नहीं कर पा रहा अंतर राश्ट्रिय संस्थाएं तो इन आतंकियों के तमाम सबूतों को भी अंदेखा करती हैं और ये आतंकी पाकिस्तान में मौश करते हैं काश की कोई ऐसा हथियार होता कि भारत यहीं बैठे बैठे बटन दबाता और पाकिस्तान में इन आतंकियों के परखचे उड़ जाते यकिन मानिये ये कोरी कलपना नहीं है बलकि भारत को ये हथियार मिलने जा रहा है और डील अमेरिका से फाइनल होने वाली है प्रधान मंतरी मोधियों राष्टपती बाइडन की मुलाकात में ऐसे ड्रोन्स की डील होने वाली है जिन्हें दुनिया का सबसे खतरनाक ड्रोन कहा जाता है आप इस रिपोर्ट में जानिए क्या है ये पाकिस्तान और चीन की टेंशन बढ़ाने वाला मोधि का अमेरिका दौरा शुरू हो चुका है प्रधान मंतरी मोधि की अमेरिका यात्रा से पाकिस्तान की धड़कने बढ़ी हुई है मोधि बाइडन की मुलाकात से पाकिस्तान का ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है नरेंद्र मोधी के स्टेट डिनर से चीन टेंशन में है अमेरिका में बढ़ी भारत की ताकत से चीन पाकिस्तान की नीन उड़ी हुई है मोधी के इस दौरे से चीन और पाकिस्तान दोनों इतने परेशान क्यों चल रहे हैं इसकी असली वजह आपको बताते हैं आज से 15 साल पहले, 2008 में मुंबई में पाकिस्तान के आतंगवादियों ने हमला किया था इस हमले में शामिल कई पाकिस्तानी मास्टर माइंड अभी तक पकड़े नहीं गए है इनी में से एक है 26-11 हमले का मास्टर माइंड साजिद मी जिसे ग्लोबल टेररिस्ट घोशित करने के लिए भारत और अमेरिका संयुक्त राष्ट सुरक्षा परिशद में एक प्रस्ताव लेकर आए लेकिन चीन ने अपने वीटो पावर का इस्तमाल करते हुए इस प्रस्ताव को रोक दिया और पाकिस्तान की मदद करते हुए साजिद मीर को ग्लोबल टेररिस्ट घोशित होने से रोक दिया इसी लिए भारत ने संयुक्त राष्ट सुरक्षा परिशद में चीन और पाकिस्तान को एक्सपोज करने के लिए साजिद मीर का आउडियो सुना दिया अब इससे बड़ा सबूत और क्या हो सकता है साजिद मीर पाकिस्तान में बैटकर आतंग वादियों को अंधा धुंद गोलियां चलाने को कह रहा है देहशत फैलाने को कह रहा है लेकिन इसके बावजूद उस पर प्रतिबंद नहीं लग सकता वो ग्लोबल टेररिस्ट नहीं घोशित हो सकता भारत में दुनिया को सबूत समेथ दिखा दिया है लेकिन अब अगर आने वाले कुछ दिनों में या महीनों में साजिद मीर किसी ड्रोन हमले में मारा जाए तो क्या होगा साजिद मीर से भी बड़ा आतंकी और 26-11 हमले का एक और मास्टर माइंड लशकर का सरगना हाफिस सईग भी ड्रोन हमले में मारा जा सकता है क्योंकि अब भारत को मिलने वाला है दुनिया का सबसे खतरनाक प्रिडिटर ड्रोन भारत को वो ड्रोन मिलने वाला है जिसने अलकाइदा के चीफ अल जवाहरी को मार गिरा है भारत को वही ड्रोन मिलने वाला है जिसने एरान के कासिम सुलिवानी को मारा तो क्या भारत भी अब अपने बड़े बड़े दुश्मनों को यहीं से उड़ा देगा क्या प्रिडिटर ड्रोन की मदद से भारत अपने दुश्मनों का सफाया कर देगा मोधी और बाइडन की मुलाकात में वैसे तो बहुत सी डील्स फाइनल होने वाली है लेकिन सबसे बड़ी डील इन्ही प्रिडिटर ड्रोन्स की है भारत अमेरिका से 31 हाई अल्टिट्यूट लॉंग एंडूरंस ड्रोन खरीदेगा जिनमें 15 MQ-9B Sea Guardians होंगे और 16 Sky Guardian ड्रोन्स होंगे ड्रोन्स का ये सौदा 3 अरब अमेरिकी डॉलर यानी करीब 24,603 करोड रुपे का होगा अभी भारत की नेवी इनमें से दो ड्रोन्स का इस्तमाल कर रही है लेकिन वो भारत को लीज पर मिले हुए हैं और वो दोनों भी हतियार बंद नहीं है यानी अभी भारत इन ड्रोन्स की सर्विलांस की क्षमता से वाकिफ है ये ड्रोन्स क्या कर सकते हैं ये समझने के लिए आपको कुछ घटनाएं याद करनी हूँग तारीख थी 31 जुलाई 2022 जगे थी काबुल, अफगानिस्तान अलकाइदा का सरगना अलजवाहरी अपने ठिकाने पर मौझूद था तभी रात को 9 बचकर 48 मिनट पर एक मिसाईल हमला हुआ और इस हमले में अलकाइदा का सरगना अलजवाहरी मारा गया अमेरिका ने दो हेलफायर मिसाईल से हमला किया था और इन मिसाईलों को दागा था MQ-9B Predator Drone में खास बात ये है कि ऐसे हमले के समय कोई भी अमेरिकी काबुल में मौझूद नहीं था इसी तहरे से एक और हमले की आपको याद दिलाते हैं आपको इरान के अलकुद्स फोर्स के प्रमुख कासिम सुलिमानी याद होंगे तारीख थी 3 जनवरी 2020 जगय थी बगदाद एयरपोर्ट के बाहर दो गाडियों में सवार कुछ लोग जा रहे थे तभी मिसाईल हमला हुआ और कुल आठ लोग मारे गए पता चला कि मरने वालों में एरान के अलकुद्स फोर्स के मुख्या कासिम सुलिमानी भी थे यह हमला भी MQ-9B रीपर ड्रोन से हुआ था यहां भी हैलफायर R9X मिसाईल से हमला किया गया जिने निंजा मिसाईल कहा जाता है यानि ना तो कोई स्तेना भेजने की जरूरत ना ही किसी लड़ा को विमान की जरूरत सीधे MQ-9 प्रिडिटर ड्रोन भेजा मिसाईल फायर की और टार्गेट खत्म अब सोचिए कि अगर ये ड्रोन भारत को मिल गया तो क्या-क्या हो सकता है और भारत कैसे अपने बड़े-बड़े दुश्मनों का सफाया कर सकता है मुंबई हमले का प्रमुख मास्टर माइंड और लश्करे तयबा का प्रमुख हाफिस सईध जो भारत के खिलाफ जहर पहलाता है नफरत उगलता है पाकिस्तान में उसका सुरक्षित ठिकाना है भारत ने हाफिस सईध के खिलाफ दुनिया को बहुत से सबूत दिये दिखावे के लिए पाकिस्तान ने उसे गिरफतार भी किया था लेकिन हाफिस सईध पाकिस्तान में सेफ है और मौज कर रहा है लेकिन अब ये संभव है कि भारत को हाफिस सईद की कोई लोकेशन मिले और प्रिडिटर ड्रोन से भारत उसका खात्मा कर दे भारत का एक और प्रमुख दुश्मन है दाउद इब्राहिम 1993 के मुंबाई बम धमाकों का मास्ट्रम आया दाउद पाकिस्तान में बैठा है वहीं से अपना कारोबार चलाता है भारत के पास दाउद का एड्रेस और उसकी लोकेशन तक मौझूद है लेकिन भारत मजबूर है सोचिए जब प्रिडिटर ड्रोन भारत को मिल जाएगा तो ये भी संभव है कि किसे दिन दाउद की सठीक लोकेशन मिले और कराची में दाउद के ठेकाने पर हमला हो और उसका खात्मा हो जाए यानि प्रिडिटर ड्रोन बहुत खतरनाक है इसलिए तो पाकिस्तानियों को अभी से डर सताने लगा है इंडिया अपनी इंटेलिजन्स भी करता रहेगा, सर्विलेंस भी करता रहेगा, अपने मिलिटरी सिस्टम भी करेकता रहेगा, उनके पास एड्वाइंस किमिनिकेशन सिस्टम भी आते रहेंगे, और हम बैठे रहेंगे, जब पाकस्तानियों से बात करेंगे, तो नहीं नही यह ड्रोन है ही इतना खतरनाद इसी लिए पाकिस्तान का डर्ना बनता है क्योंकि एक बार जरा इसकी खासियत जान लीजिए MQ-9B Predator Drone की लंबाई होती है 38 फीट इसके पंखों की लंबाई है 89 फीट यह 40,000 फीट की उचाई पर उडान भर सकता है इसकी रफतार 388 किलोमेटर प्रतिगंटे की होती है यह 40 घंटे तक लगातार उडान भर सकता है इसकी मारक दूरी 11,112 किलोमेटर की होती है क्वाड में शामिल सभी देश इसका इस्तमाल कर रहे हैं क्वाड चीनी दबदबे को रोकने के लिए बना भारत, अमेरिका, जापान और आस्ट्रेलिया का कटबंधन है 2020 में भारतिय नौसेना को समुदरी सीमा की निगरानी के लिए अमेरिका से दो MQ-9B Sea Guardian ड्रोन एक साल के लिए लीज पर मिले थे बाद में लीज टाइम बढ़ा दिया गया इसके लाबा और भी बहुत से देश इनका इस्तमाल कर रहे हैं MQ-9B Predator Arm Drone को भारत की जरूरतों के हिसाब से परफेक्ट माना जाता है लंबे समय से चीन और पाकिस्तान से निपटने के लिए ऐसे ही किसी ड्रोन की जरूरत बताई जा रही थी इसलिए पाकिस्तान की नींद उड़ी हुई है इंडिया ने एक अपनी इंटेंशन शो किया कि हमें वेपनाइजड अन्मेंड एरियल वहीकल चाहिए एर फोर्स आर्मी और नेवी के लिए और इसी से वो समझते हैं हमारी वो सकती है और वो कहरे हमें हमें लाइन अफ एक्षेल कंट्रोल पर चाहिए लेकिन क्या ड्रोन द वहाई नहीं नहीं ड्रोन जो जो है इंडिया अमेरिकान जब भी कोई चीज इंडिया को देते थे तो पाकसान पूछता था यहां पाकसान को मिल दी थी तो इंडिया पूछता था पायान की करेंड़े ओ अब question ये आगे कि हम पूछी नहीं सकते हैं क्योंकि इंडिया और अमरीका इतना they have a very strategic comprehensive partnership और हम बात ही नहीं कर सकते हैं कि ये क्या हो रहे हैं ये एक चीज मुझे समझ आ रही है कि ये security dilemma है और पाकस्तान के लिए बड़े serious इसके हवाले से complications आ सकते हैं इसमें हम कहां खड़े हुआ हैं ये है question हमारी क्या position होगी हम जो है वो इसी तरह क्या इंडिया अपनी intelligence भी करता रहेगा surveillance भी करता रहेगा अपने military system भी करेकता रहेगा उनके पास advanced communication system भी आते रहेंगे और हम जो है बैठे रहेंगे हथियार समेत इस drone का कुल वजन 5670 kg है इसके fuel का वजन 2221 kg होता है ये drone कुल 2170 kg की 9 missile को लेकर उड़ सकता है ये laser guided missile, anti-tank missile, anti-ship missile लेकर जा सकता है क्रू की बात करें तो ground control station में दो pilot होते हैं जो ground से ही इस drone को control कर सकते हैं इस drone में radar की तरह sensor लगे होते हैं इसमें electronic support के लिए equipment होते हैं जो किसी भी दुश्मन की पहचान कर सकते हैं इसके बाद इस drone में लगी missile और बंग की मदद से उस दुश्मन को तबाह कर दिया जाता है यह युद्ध में हर तरह का काम कर सकता है जमीन पर missile से हमला कर सकता है समंदर में सब्मरीन को खोज कर उसे नश्ट कर सकता है बारूदी सुरंगों का पता लगा सकता है जमीनी और समुदरी सीमा की निगरानी कर सकता है दूर के हवाई लक्षों को भेदने में भी यह पूरी तरह से सक्षम है इसलिए पाकिस्तानी बहुत पूरी तरह से घबराय हुए है अगर आप किसी इंडियम से बात करें और पूछें कि यह जो आप इतनी मिलिटरी कर रहे हो यह साड़ा कुछ कर रहे है तो किस के लिए कर रहे है तो चाइना के लिए कर रहे है पाकिस्तान के लिए पाकिस्तान के लिए तो हमारा तो कोई मसला ही नहीं है यह कैसे हो सकता है घर में बात करते हैं टूफरंट वारफेर की जब पाकिस्तानियों से बात करेंगे तो नहीं नहीं वो तो हम तो पाकिस्तान के लिए तो नहीं यह तो चाइना के लिए हंडर्ड परसंट पाकिस्तान के लिए हंडर्ड परसंट यह पाकिस्तान के लिए है और यह वही तरी ची यहां के लिए यह भी प्रेपरेशन कर रहा था और उसको वैपन्स को डेपलाई करता था जा जरूरत कर दे तो आज अगर इंडिया चाइना की तरफ से देखते हुए कि इंडिया की जो डेफेंस एकोजिशन हो रही है तो तो डेट डेजन मीन के इंडिया एलेसी के उपर जा सकता है सीधे सर्जिकल स्ट्राइक में भारत सक्षम होगा और फिर भारत को अपनी फॉज भेजने की जरूरत नहीं होगी सीधे ड्रोन जाएगा और स्ट्राइक करके लॉट आएगा लेकिन यह ड्रोन एलेसी से लगे एरिया में चीन को भनक हुए बिना उसकी निगरा प्रेडियन ड्रोन भी खरीदे जा रहे हैं